नमस्कार, मैं हूं राम किंकर, हाजिर हूं MCD KI RAM KAHANI को लेकर। देखिए, अक्सर राजनीति में होता है कि जो चीजें हम आईना जब जब दिखा सकते हैं दूसरे को, तब तब दूसरे को आईना दिखाने का काम करना चाहिए, और वही अगर अपने ऊपर हो रहा हो तो दूसरा भी इस अवसर को तुरंत दबोच लेता है और निशाना बनाने की कोशिश करता है या फिर दबाव बनाने की कोशिश करता है, अगर आप चूक गए तो। तो कुछ इसी तरह की चीजें आजकल दिल्ली नगर निगम में बीजेपी कर रही है। अब 22 जून के करीब, जहां तक मुझे याद है, नेता प्रतिपक्ष तय किया दिल्ली बीजेपी ने और तमाम सीनियर पार्षदों को दरकिनार किया और उसमें से जो सर्वश्रेष्ठ थे और सर्वश्रेष्ठ सीनियर माना गया राजा इकबाल को। राजा इकबाल वो पार्षद हैं जो दूसरी बार निगम से चुनकर आए हैं, मुखर्जी नगर इलाके से पार्षद हैं और साथ ही साथ पूर्व दिल्ली, आपको बता दूं कि नॉर्थ दिल्ली नगर निगम में मेयर भी रह चुके हैं, पूर्व मेयर, तो उनको कमान दी गई। और गांव देहात से आने वाले जय भगवान को सेकंड इन कमांड बनाया गया, यानी नेता प्रतिपक्ष का दूसरा नेता। तो ये सब कुछ करने में आपको बता दूं कितना वक्त लगा, तकरीबन 4 महीने। और अगर मेयर का चुनाव हम देखें तो फरवरी महीने में हुआ था और 8 जून को standingcommittee के चुनावों की घोषणा दिल्ली हाईकोर्ट के फैसले के बाद कर दी गई थी और तकरीबन 6 लोगों को चुना हुआ घोषित कर दिया। 3 बीजेपी के, 3 आम आदमी पार्टी के, एक आम आदमी पार्टी का, अ, जो कैंडिडेट था वो चुनाव हार गया। तो साफ है कि ये सब कुछ हुआ और नेता प्रतिपक्ष तय हुआ तकरीबन 4 महीने बाद। और आपको ये भी पता है कि पिछले साल यानी 2022 में दिसंबर में चुनाव हुआ था, 4 दिसंबर को, और तब से लेकर अगर लगा लीजिए तो 3 से 4 महीने में जो है बीजेपी अपना नेता प्रतिपक्ष बनवाने में कामयाब रही। अब अगर आप देखिए तो पूरा मामला जो standingcommittee को लेकर है वो अभी भी Supreme Court में है और standingcommittee के जो 6 लोगों का चुनाव था वो दिल्ली हाई कोर्ट में था, उसका फैसला आ गया है। लेकिन standingcommittee का जो एल्डरमैन के नॉमिनेशन का मसला है वो Supreme Court ने रिजर्व कर लिया था समर वेकेशन से ठीक पहले, और साफ तौर पर यह माना जा रहा था कि जुलाई में कभी भी इसका फैसला आ सकता है। अभी जब हम बात कर रहे हैं तो मध्य जुलाई है, अभी 15 दिन बाकी हैं, तो लगता है कि जुलाई के अंत तक भी शायद standingcommittee या एल्डरमैन का मसला जो है वो निकलकर सामने आ जाए और उसमें कुछ यथोचित या कहें निर्णायक तौर पर कोई, अ, जो, अ, चुनाव के से संबंधित चीजें थी वह Supreme Court के निर्णय के बाद बिल्कुल पाक साफ हो जाएंगी। तो एल्डरमैन चुने जो नॉमिनेशन हुआ वो ठीक है नहीं ठीक है, ये सब कुछ Supreme Court के फैसले पर डिपेंड करेगा। तो अभी मामला जब सबजुडिस है या जब Supreme Court में है तो कैसे चीजों की जो है बात की जा सकती है, बस यहीं पर मौका दिखता है और इसी मौके का फायदा उठाकर बीजेपी के प्रतिपक्ष के नेता राजा इकबाल खुद पहुंचे अपने पार्षदों के साथ और एक नेतृत्व, एक प्रतिनिधिमंडल पहुंचा। मेयर को उन्होंने ज्ञापन दिया और ज्ञापन में क्या दिया कि जो स्टैंडिंग कमेटी है, जो वार्ड कमेटीज हैं, उनका चुनाव हो जाना चाहिए। और ये, ये इससे पहले ये कयास लगाया जा रहा था कि जो तदर्थ कमेटियां हैं, विशेष कमेटियां हैं, उनका जो चीजें एक एक करके सिरे से परवान चढ़ेंगी और वो हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ दिखा नहीं कि ऐसा कुछ होगा। तो मुझे लगता है कि अभी आम आदमी पार्टी देख रही है कि Supreme Court का फैसला क्या होगा, लेकिन इसी बीच बीजेपी ने देखा कि इसमें अवसर क्या है। तो देखिए, अपना नेता प्रतिपक्ष बनवाने में चार महीने से ज्यादा लग गया, लेकिन स्टैंडिंग कमेटी का चुनाव जो कि मामला Supreme Court में लंबित है, उसको लेकर के जो है दबाव बनाना शुरू कर दिया। किस पर? आम आदमी पार्टी पर। हाँ, एक मसला यह भी हो सकता है कि आधार यही बनाया है कि चूंकि मामला Supreme Court में है, है, लेकिन अभी भी किसी तरह का स्टे नहीं है स्टैंडिंग कमेटी बनवाने पर। तो अब आम आदमी पार्टी अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी क्यों मारेगी? क्यों स्टैंडिंग कमेटी वो बन, बनवाने के लिए जो है तुरंत फुरत कोशिश करेगी? यही वजह है कि अभी स्टेटस क्वो चल रहा है, यानी जैसी स्थिति थी वैसी स्थिति चल रही है। एक और बात निकलकर सामने आ रही है कि बार बार जो पार्षद हैं वो ये कह रहे हैं कि अधिकारी निरंकुश हो गए, यानी अधिकारी उनकी सुन नहीं रहे। कई बार अंदर खाने अधिकारियों की, पार्षदों की मीटिंग भी हुई तो लड़ाई हो गई अधिकारियों और इंजीनियरों के बीच में, बाकायदा इंजीनियरों ने इसका प्रोटेस्ट भी किया। तो साफ तौर पर ये सारी चीजें दिखाती हैं कि किस तरह से जो स्थिति है वो दिल्ली नगर निगम में अभी भी उतनी अच्छी नहीं है जितनी होनी चाहिए, क्योंकि पांच करोड़ से ऊपर के जितने प्रोजेक्ट हैं वो अभी भी लंबित हैं। वहां पर कोई भी निर्णायक स्थिति नहीं लिया जा सकता, क्योंकि पांच करोड़ से ऊपर के मसले हमेशा स्टैंडिंग कमेटी में पहले लाए जाएंगे, वहां से पास होंगे, फिर जाकर के उनका इंप्लीमेंटेशन होगा। तो इसीलिए मैं शुरुआत में ही कह रहा था आपको कि देखा जाता है अवसर कि कब हम दबाव बना सकते हैं, भले ही हम खुद उसी स्थिति में पहले कभी रहे हों। और यही वजह है मैं आपको कह रहा था कि चार महीने बाद अपना नेता प्रतिपक्ष बनवाने वाली जो बीजेपी है वह आम आदमी पार्टी पर अब कोशिश कर रही है दबाव बनाने की, ताकि स्टैंडिंग कमेटी जल्द से जल्द बन पाए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मेरे और साथी इजाजत को आ, साजिद भी है मेरे साथ, उनको दीजिए इजाजत, फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।